बच्चों हमारा शीट वन का हंड्रेड दे मारा था हमने, है ना? राइट। हंड्रेड एंड वन में किसी बच्चे को कोई डाउट तो बताओ। हंड्रेड एंड वन,
तो पीरियोडिक टेबल लगाई दो।
हाय रे, जस्ट अ सेक। हाँ बच्चों, तो वी आर ऑन हंड्रेड एंड वन। हंड्रेड एंड वन में बताओ बच्चों, which of the following is incorrect?
सब इनकरेक्ट भी है सर।
B incorrect है। बाकियों का सारा समझ में आ गया, नहीं आ गया गाइस? वही सल्फर का second ionization is greater than chlorine, why? Second ionization का मतलब है सल्फर गया तुम्हारा कहाँ पे बच्चों? सल्फर तुम्हारा कहाँ पे गया? सल्फर की जगह आ गया फास्फोरस और क्लोरीन की जगह आ गया सल्फर। और हमें पता है फास्फोरस और सल्फर में आयोनाइजेशन किसका ज्यादा होता है? फास्फोरस का, हाँ है ना, because of extra stability of half filled subshell. पहली स्टेटमेंट करेक्ट, सेकंड तो इनकरेक्ट है। थर्ड में हमें पता है दोनों का रेडियस लगभग सेम है, और second ionization of boron is greater than that of carbon, ये फिर वही काम करेगा। क्या? Second ionization of boron and carbon, second ionization का मतलब है कार्बन पहुँच चुका बोरॉन की जगह, बोरॉन पहुँच चुका बेरिलियम की जगह, और हमें पता है बेरिलियम का ionization is greater than boron. Fine. Hundred and two is a fact to learn. Hundred and three पे आते हैं, बताओ बच्चों, हंड्रेड एंड थ्री करो, करते आओ गाइस। पहली स्टेटमेंट के बारे में क्या कहना है? मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम में पहली आयोनाइजेशन किसकी ज्यादा होगी? मैग्नीशियम की बेटा, क्योंकि it is fully filled subshell. तो पहली स्टेटमेंट तो करेक्ट हो गई। सेकंड पे आते हैं, second ionization of sodium, second ionization of magnesium. यानी मैग्नीशियम जाएगा सोडियम की जगह, सोडियम जाएगा इनर्ट, इनर्ट की तुम्हारी आयोनाइजेशन एनर्जी इज हायर, मतलब तुम्हारी सोडियम की second ionization has got to be greater than that of magnesium. बच्चों समझ आ रहा है नहीं आ रहा है कि सोडियम एक इलेक्ट्रॉन लूज करने के बाद इनर्ट हो चुका है, मैग्नीशियम तो बल्कि एक और इलेक्ट्रॉन लूज करने के बाद वो ऑलरेडी सोडियम की जगह पहुँच चुका है, अब वो इनर्ट होएगा। क्लियर है गाइस? गुड। थर्ड पे आ जाते हैं। वैसे ऑप्शन हमें पता चल गया है, आंसर बी है। हाँ, बाकी दोनों कंपेयर करके देख लिए।
जैसे तुम्हारा सी इज नॉर्मल, डी बताना एक बार, third ionization of magnesium and third ionization of aluminium. हाँ करेक्ट, जो हमारा मैग्नीशियम है वो दो के बाद इनर्ट बन चुका है, तो third ionization is going to be very high as compare to that of aluminium. Aluminium तीन लूज करने के बाद स्टेबल हो रहा है, मैग्नीशियम तीसरा जो लूज करेगा that will be from the inert gas. 104 में तो कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए बच्चों, बताओ।
सर आप कॉल स्टार्ट हो रही है।
आयोनाइजेशन एंथैल्पी सबसे ज्यादा किसकी होगी? क्लोरीन की। सबसे कम किसकी होगी? सिलिकॉन की। और फास्फोरस और सल्फर में ज्यादा किसकी होगी? फास्फोरस की। बंदा स्टेबल है। एनीवे
सर इसका आंसर सी होगा ना?
बेटा इसका आंसर सी है, करेक्ट। 105 बताओ बच्चों, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए मेरे ख्याल से। बताओ गाइस, एक काम करो आंसर निकालो।
नहीं सर।
भाई इसमें normal order kind of follow हो रहा होगा जिस हिसाब से लग रहा है। फास्फोरस और एल्यूमिनियम को तो हटा दो, उससे ऊपर तो तुम्हारा बोरॉन और, अ, नाइट्रोजन आ गया। और बोरॉन और नाइट्रोजन में आयोनाइजेशन किसकी ज्यादा होती है? मतलब तुम रियलाइज करोगे जो हम किसकी बात कर रहे हैं, थर्ड की। यार थर्ड के बाद ये भी, ये इनर्ट हो रहा है, मतलब आइडिया इसके बाद इनर्ट हो रहा है। थर्ड ये नहीं कि इनर्ट से निकल रहा है, थर्ड के बाद इनर्ट होगा। और नाइट्रोजन थर्ड के बाद कहाँ पहुँच जाएगा? बेरिलियम पे। आइडिया इज तुम नॉर्मली रिलेट कर सकते हो कि तुम्हारा कोई खास फर्क नहीं पड़ा, हाँ है ना। तो हम कहेंगे नाइट्रोजन का बोरॉन से ज्यादा ही होगा, मतलब जो नॉर्मल ऑर्डर है वही फॉलो होगा, जो फर्स्ट आयोनाइजेशन में ऑर्डर है वही तुम्हारा थर्ड में आने वाला है। क्लियर और नॉट गाइस, समझ गए? फोर्थ होता तो भी हम सोचते कि फोर्थ में तुम्हारा हम किससे निकाल रहे होते गाइस, इनर्ट से निकाल रहे होते। एनीवे 106 पे आ जाओ बच्चों, it is going to take lot of time. पहले मुझे ये बता दो, ये कह रहा है जीरो इलेक्ट्रॉन है, मतलब मोनोवेलेंट, डाइवेलेंट, ट्राइवेलेंट, तो मुझे बताओ ए के पास कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? एक होगा, नहीं होगा भाई। बी के पास कितने होंगे? और सी के पास होंगे तीन इलेक्ट्रॉन। मतलब हमें एक तरीके से वही पता चल गया एलिमेंट क्या है, hydrogen, helium, lithium, we know the elements. अब हमें पूछा गया है आयोनाइजेशन एनर्जी के बारे में।
तो एक एक को देखते आओ। C three B two A one मतलब हम किसकी बात कर रहे हैं? सी थ्री का मतलब है L I two plus से एल I three plus बनाना, दूसरा एच ई प्लस से एच ई टू प्लस बनाना, एच से एच प्लस बनाना। तुम रियलाइज करोगे गाइस, ये तीनों के तीनों में एक ही इलेक्ट्रॉन है। मतलब रिएक्टेंट को देखो, L I two plus H E plus H, इन तीनों में एक इलेक्ट्रॉन है, आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीशीज है, जिसपे पॉजिटिव चार्ज ज्यादा उसकी आयोनाइजेशन एनर्जी ज्यादा। समझ आ रहा है नहीं आ रहा है? तो किस पे चार्ज ज्यादा है? एल आई पे ज्यादा है पॉजिटिव चार्ज, तो ये तो करेक्ट हो गया, ठीक है। दूसरे पे आते हैं, सबकी फर्स्ट आयोनाइजेशन देख रहे हैं यार, लिथियम की कम होनी चाहिए, उसके बाद वो इनर्ट हो रहा है, हाँ है ना। और लिथियम और हाइड्रोजन में considering hydrogen over here, hydrogen की ज्यादा होगी लिथियम से, ऊपर लाए कर रहा है, और इसकी सबसे ज्यादा होगी क्योंकि ये इनर्ट बैठा है। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? तो बी ऑर्डर भी करेक्ट ठहरा। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? अब आते हैं नेक्स्ट पे। यार पहले एक काम क्या करते हैं, इसके अंदर C three will be greater than C two, इतना तो हमें पता चल रहा है, मतलब successive ionization energy is always higher. What we have to see is C two और बी टू में बच्चों, सी टू हमारा हो गया L I plus going to L I two plus, और एल आई प्लस मतलब हीलियम वाली कॉन्फ़िगरेशन थी इसकी, और दूसरे वाले में हमारा क्या है, एच गोइंग टू, मतलब हीलियम ऐसे समझना है, H E plus going to H E two plus, जो हमारा बी टू दे रखा है that is H E plus going to H E two plus, मतलब ऐसे समझो कि हमारा L I plus going to L I two plus and H E plus going to H E two plus. L I plus inert है और एच ई प्लस की कॉन्फ़िगरेशन हाइड्रोजन वाली है, तो हमें पता है हीलियम में से इलेक्ट्रॉन निकालना is definitely more difficult as compare to hydrogen. समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? क्लियर हुई ये चीज या नहीं हुई? तो तुम्हारा सी भी करेक्ट है, तो वैसे हमें दिख रहा है डी इनकरेक्ट होना चाहिए। तो यार इतनी मेहनत करने की जरूरत ही नहीं थी, ध्यान से देखो तुम्हारा जो ए है और डी है उसमें सिर्फ ऑर्डर का डिफरेंस है। अगर ए करेक्ट है तो D has got to be incorrect, हाँ है ना, मतलब ए के बाद we could have directly given the answer as D, क्योंकि अगर ए करेक्ट है then D has got to be incorrect, हाँ है ना। ओके फाइन, नेक्स्ट पे आते हैं गाइस, क्वेश्चन नंबर 107 करो गाइस।
सेकेंड आयोनाइजेशन समझ रहे हो? Basically we are talking about A S N G. अरे सेकेंड आयोनाइजेशन की बात कर रहे हैं ना, ए एस और एस सी था तो सेकेंड आयोनाइजेशन का मतलब एक इलेक्ट्रॉन लूज करने का तो कॉन्फ़िगरेशन ए एस जी वाली होगी, हाँ है ना। अब ए एस और जी में से एक और इलेक्ट्रॉन निकालोगे, एक इलेक्ट्रॉन निकालोगे तो किसके आयोनाइजेशन ज्यादा है? ऑब्वियसली ए एस की ज्यादा है। मतलब एक तरीके से एस सी की second ionization is going to be more than that of A S. नहीं समझ आया? नहीं आया तो बोलो भाई। हम कह रहे हैं एस सी और ए एस की सेकंड आयोनाइजेशन की बात कर रहे हैं। यार एक एक इलेक्ट्रॉन लूज करने के बाद ये यहाँ पहुँच चुका है, ये यहाँ पहुँच चुका है, इन दोनों में से आयोनाइजेशन किसकी ज्यादा होती है? ए एस की। इसका मतलब है सेकंड आयोनाइजेशन देखी जाए तो एस सी की ए एस से ज्यादा है, क्योंकि सेकंड आयोनाइजेशन की तो बात कर रहे थे। सेकंड आयोनाइजेशन का मतलब हो गया एक तरीके ए एस और जी को कंपेयर करना, और ए एस और जी में अगर हमारा ए एस की ज्यादा है तो हम एक तरीके कह सकते हैं एस सी की second ionization is more than A S. तो पहली स्टेटमेंट तो करेक्ट है। सी टू टू प्लस मतलब हम किसकी बात कर रहे हैं? बेरिलियम की, और एन टू प्लस का मतलब नाइट्रोजन, अ, बोरॉन की बात कर रहे हैं। इन दोनों में हमें पता है बेरिलियम की ज्यादा होती है, राइट। उसके बाद आयोनाइज कर रहे हैं तो बेरिलियम की ज्यादा होगी, तो हम कह, कह सकते हैं कि बी ऑप्शन इज करेक्ट। ध्यान से देखो और बताओ। थर्ड आयोनाइजेशन ऑफ एफ, भाई ये काम करो दो इलेक्ट्रॉन निकाल दो, उसके बाद देखेंगे ना कि इसका मतलब एक तरीके नाइट्रोजन में से हम इलेक्ट्रॉन निकालना चाह रहे हैं। And third ionization of O, मतलब हमने दो इलेक्ट्रॉन हटा दिए तो कौन बच गया? कार्बन। नाइट्रोजन और कार्बन में किसकी आयोनाइजेशन ज्यादा होती है? नाइट्रोजन की, तो that is correct. Third ionization of fluorine is greater than that of oxygen, हाँ है ना। मतलब थर्ड आयोनाइजेशन ऑफ फ्लोरीन और ऑक्सीजन कंपेयर के, करने के बजाय वी आर कंपेयरिंग नाइट्रोजन और कार्बन के अंदर आयोनाइजेशन। हाँ बेटा डी हमारा डायरेक्ट आंसर हो गया वैसे, करेक्ट, क्योंकि हमें पता है इनर्ट गैसेस का मैक्सिमम होता है। 108 पे आओ बच्चों, गाइस 108, जस्ट अ सेकंड गाइस, 108 किया बच्चों गाइस। पहला कौन सा है गाइस? पी क्या है? एल्कली है। क्यू क्या है? आर क्या है?
आर में do you realise guys, first के बाद सेकंड में जंप आया, राइट? लेकिन उसके बाद जो जंप आया वो बहुत बड़ा नहीं आया। हाँ, मतलब ध्यान से देखो, पहले के बाद सेकंड में जंप आया, सेकंड के बाद बहुत ज्यादा जंप नहीं आया। मतलब कुछ ऐसी फील आ रही है कि इनर्ट तो नहीं बना, पहले के बाद सेकंड में it did not become inert, पहले से सेकंड में जो जंप आया वो भी ज्यादा नहीं आया, और उसके बाद जो नेक्स्ट जंप आया वो कोई खास आया नहीं, मतलब second and third are almost equivalent, और फर्स्ट से सेकंड में भी कोई खास जंप नहीं आया, लेकिन जंप है, there is a significant jump, 3 times का जंप है, हाँ है ना। ये होगा पी ब्लॉक, फील रखो किसकी बेटा, एल्यूमिनियम टाइप की, कि एल्यूमिनियम में से एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया, बेरिलियम आ गया। बेरिलियम में क्या आता, जंप, कि बेरिलियम की आयोनाइजेशन इज हायर, और बेरिलियम के बाद सॉरी मैग्नीशियम, सॉरी एल्यूमिनियम के बाद क्या आ गया, मैग्नीशियम। यहाँ पे आयोनाइजेशन क्या आ गई, ज्यादा, और उसके बाद हम कहेंगे सक्सेसिव तो बढ़ती है। अब अगर इसने फोर्थ दी होती तो we would have been pretty sure कि कौन सा है तुम्हारा ग्रुप 13 को बिलोंग कर रहा है। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? फोर्थ में तुम्हारा एक सिग्निफिकेंट जंप आ गया होता। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? ये हमारी कम आयनाइजेशन है, इसके बाद जंप आया, इसके बाद थोड़ा और बढ़ा, और उसके बाद तुम्हारा एक सिग्निफिकेंट जंप आना था। हाँ है ना बच्चों? या तो तुम्हारा एल्यूमिनियम है या बोरॉन है, लेकिन उन्होंने कुछ बोल रखा है, कुछ भी नहीं बोल रखा, तो इट कुड बी, मतलब you get the idea, it belongs to group 13, हाँ है ना, right. Obviously we can not identify if D is correct और नॉट, हमें क्या पता पीरियड के बारे में, समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? तो इसने पूछा क्या है, incorrect option, C and D बहुत आ रहे इनकरेक्ट, क्योंकि इनकरेक्ट में क्या होगा, सी तो डेफिनेटली इनकरेक्ट है, डी के बारे में डी भी इनकरेक्ट ही बोलना चाहिए। हाउ कैन वी आइडेंटिफाई कि they belong to the same period और नॉट, हाँ है ना। एनीवे राइट, 109 पे आ जाओ बच्चों। गाइस ये पक्का समझ आ गया ना पी ब्लॉक कैसे है? ओके 109 पे आओ, ये तो आसान ठहरा, फटाफट हो जाना चाहिए।
ये होगा बिल्कुल, क्योंकि the reactions are reverse of each other, हाँ है ना, राइट। 110 पे आ जाओ बच्चों, शांति करोगे आंसर आ जाएगा। ट्राई, ट्राई ये करा करो, करेक्ट ए है, ट्राई ये करा करो तुम कि इनिशियल और एंड देख लो, उससे बड़ा हेल्प मिल जाती है। क्लोरीन सबसे ज्यादा है, वैसे क्लोरीन तुम्हारा ए और सी दोनों में ज्यादा है, ठीक है ना। तो ये have to identify the left most also. Left में हमारा ऑक्सीजन और सल्फर में कौन सी की इलेक्ट्रॉन एफिनिटी कम होती है, ऑक्सीजन की। You get your answer. 111 पे आ जाओ, सेकंड इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी। पहली चीज तुम्हें एक चीज याद है या नहीं कि सेकंड इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी क्या होती है? हमेशा नेगेटिव पॉजिटिव, पॉजिटिव होती है। They are positive. Second electron gain enthalpy are always positive. एक इलेक्ट्रॉन ले चुका, नेक्स्ट लेने की बिल्कुल टेंडेंसी है नहीं, you will have to supply energy. अब ये है किसकी लेने की टेंडेंसी कम होगी, जिसका छोटा साइज है, it is going to be oxygen. तो गाइस आंसर क्या होने वाला है? रिनल आई की।
अरे
भाई ऑक्सीजन की लेने की टेंडेंसी कम है, you will have to supply more energy to make it accept electron, it is going to be D. 112 पे आ जाओ बच्चों, गाइस प्लीज 112। ये तो मेरे ख्याल से आ, इसका आंसर तो यार ऊपर वाले क्वेश्चन से निकलने वाला हुआ। विच इज करेक्ट बच्चों?
एक गलत, ये गलत, बी हुआ, सब बी सही है।
B is correct, absolutely correct, ठीक है, फेयर इनफ। 113 पे आ जाओ बच्चों। बी इनकरेक्ट क्यों होगा भैया? हम कहते नहीं नाइट्रोजन ऑलमोस्ट स्टेबल है तो उसकी इलेक्ट्रॉन लेने की टेंडेंसी बिल्कुल सी है।
सर इसका सी होगा क्या हंड्रेड एंड थर्टीन का?
फ्लोरीन टू आयोडीन तुम्हारा डिक्रीज नहीं करता, फ्लोरीन की कम होती है, क्लोरीन की ज्यादा होती है। 100 एंड पे आ जाओ, ये तो एकदम से हो जाना चाहिए बच्चों।
वेरी नाइस,
सी होगा।
सी होगा, गुड। 115 पे आओ बच्चों। 115 is just the type of question जो मैं तुम्हें रिएक्शन की टर्म्स में समझा रहा था, नहीं समझा रहा था बच्चों? हाँ, वेरी नाइस। बाकियों को एक बार देखो, हाउ इज इट ट्रू, मतलब बाकियों सारी क्या होनी चाहिए? Exothermic. Cl Cl minus हमें पता है एक्सोथर्मिक होता, इलेक्ट्रॉन लेना चाह रहा है। अब सी को कैसे देखोगे बच्चों? ये हमारा बी वाले का उल्टा है, करेक्ट। और डी हमें बताया आयोनाइजेशन है जी, एन गिविंग एन प्लस क्या होता? एंडोथर्मिक, आयोनाइजेशन है, तो ये बंदा क्या होगा? एक्सोथर्मिक। 116 में कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। वैसे करो, करो इसे, 116 भी करो, गलती का स्कोप है बच्चों का, जल्दी में करेंगे आंसर गलत देंगे।
बी
हम्म, ना,
तो बी
it is going to be B. Important चीज क्या है, नाइट्रोजन की electron affinity is less than that of carbon. समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? नाइट्रोजन की इलेक्ट्रॉन एफिनिटी काफी कम है because of that stable configuration. Next question guys, कौन सा गलत होगा?
ये तो सही है। आंसर बी।
B is going to be the answer. इसमें गड़बड़ कहाँ पे है? गड़बड़ बताओ भाई। नाइट्रोजन और ऑक्सीजन का, नाइट्रोजन का तो कार्बन से ज्यादा होना ही है। Nitrogen is going to be maximum nitrogen oxygen में। डू यू रियलाइज कि नाइट्रोजन बीइंग मोर स्टेबल उसकी ionization energy is going to be higher. Good. हाँ, 100 एंड, uh, नेक्स्ट पे
ए नहीं नहीं रॉन्ग रॉन्ग रॉन्ग।
Correct, B is wrong. C समझ आया नहीं आया बच्चों? डी फैक्ट टू लर्न, ठीक है। 119 पे आ जाओ बच्चों, बड़ी अच्छी चीज है, इससे पूरा इनर्ट पेयर इफेक्ट समझ में आ जाएगा। करो, जो भी इनर्ट पेयर इफेक्ट पे क्वेश्चन है वो तुम्हारे सारे क्लियर हो जाने हैं
तो इसका बी है।
बच्चों। पहली चीज ए पे आ जाओ। ए के बारे में तुम लोगों का क्या ख्याल है? क्यों? अरे नलायक, हमने बता, पढ़ा था या नहीं पढ़ा था? डाउन द ग्रुप प्लस टू की स्टेबिलिटी बढ़ती जाती है, वही तो लिखा हुआ है। जी का plus two is less stable than S N का plus two is less stable than P B का plus two. Down the group plus two state instead of plus four becomes more stable. हाँ है ना? ये चीज क्लियर हुई या नहीं हुई पहले ये बताओ बच्चों। यश बेटा क्लियर हुआ? सेकंड को देखो, प्लस फोर की टेंडेंसी डाउन द ग्रुप क्या होगी? कम होगी। बी भी करेक्ट है। अब सी पे आओ, मैंने क्या कहा था? इनर्ट पेयर इफेक्ट हम कह रहे हैं कि प्लस टू की टेंडेंसी डाउन द ग्रुप बढ़ रही है, लेकिन वो डोमिनेंट कब होता है? सिक्स पीरियड के एलिमेंट्स में। तो टिन तक, एस एन तक तुम्हारा plus four is more stable than plus two, तो सी भी करेक्ट। और डी में तुम्हारा पीबी में plus two is more stable than plus four, D भी करेक्ट। ऑल आर करेक्ट बच्चों। समझ आया नहीं आया गाइस? अब मेरे ख्याल से इनर्ट पेयर इफेक्ट भी समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट पे आ जाओ बच्चों, मल्टीपल करेक्ट है बच्चों,
ये होगा
ये होगा बिल्कुल। ऑर्बिटल दे रखा है, सबशेल की बात नहीं करी,
सी भी होगा सर।
निकाल के देख लिया।
Four s two three d seven, right guys? हो जाएगा नहीं हो जाएगा? उसमें दो इलेक्ट्रॉन हटाओ, फोर एस में से हटा दो, एक में थ्री डी सेवन है, एक में थ्री डी सिक्स है, किसमें अनपेयर्ड ज्यादा होंगे? थ्री डी सेवन में, थ्री डी सिक्स में? करके देखो guys. Cobalt is four s two three d seven, उसमें से दो इलेक्ट्रॉन हटाओ, क्या बचेगा? थ्री डी सेवन। तीन इलेक्ट्रॉन हटाओगे तो यू हैव थ्री डी सिक्स, और थ्री डी सिक्स और थ्री डी सेवन में किसमें ज्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स है? कमाल यार, एक काम करो बना के देखो, ऐसे ऑर्बिटल बनाते हो ना, पांच पांच बनाओ, उसमें सेवन फिल करो, सिक्स फिल करो और बताओ किसमें अनपेयर्ड जाता है। सिक्स में ज्यादा अनपेयर्ड है ना, एग्जैक्टली। तो हमारा C is incorrect. CO three plus में unpaired are going to be more, हाँ उसमें चार है उसमें थ्री है सीओ टू प्लस में। बी तो इनकरेक्ट है ही, हमें दिख ही रहा है। Successive ionization energy always increases. अब प्लेटिनम और पैलेडियम के बारे में तुम लोगों का क्या कहना है? ये प्लेटिनम ठहरा, ये पैलेडियम ठहरा। नॉर्मली आयोनाइजेशन किसकी ज्यादा होनी चाहिए? प्लेटिनम की, है ना? सॉरी, आयोनाइजेशन किसकी ज्यादा होनी चाहिए? पीडी की ज्यादा होती है, पीडी की। Poor shielding, very poor shielding, क्योंकि पुअर शील्डिंग हो गई, अट्रैक्शन बढ़ गया। नॉर्मली तुम्हारी पैलेडियम की होनी चाहिए थी क्योंकि that is lying up in the series. Next पे आओ बच्चों। गाइस एक चीज तुम्हें याद है या नहीं याद है, मैंने कुछ ऐसा बताया था कि जितना पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज ज्यादा होगा उतना कोवेलेंट में टूटना आसान होगा। कुछ ऐसी चीज याद है नहीं याद है? मतलब ऐसे समझो ए और बी में अगर ए और बी का बॉन्ड इक्वली शेयर हो रहा है तो टूटना नहीं चाहेगा। अगर कोई पुल करने की टेंडेंसी रख, रख, रख रहा है, से एच सी एल में सी एल पुल करने की टेंडेंसी रख रहा है, हाइड्रोजन कहेगा भाई तू ले, दोनों इलेक्ट्रॉन लेके मर, मैं चला एज एच प्लस। तो जितना ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस उतना ज्यादा बॉन्ड टूटने की टेंडेंसी हाई। तो जरा मुझे बताओ आंसर, सोचो और आंसर बताओ, क्या आंसर होगा? C is going to be correct, C is going to be correct. MO bond तब टूटेगा जब एमओ में electronegativity difference is more than OH। अब 122 को देख के डरना मत, ये तुम्हारा 121 का ही बड़ा भाई है, करो से।
हाँ ना, नॉर्मल है। एक नॉर्मल सी चीज समझो बच्चों, हमें कुछ एमओएच बॉन्ड दे रखा है यार, अगर OH बॉन्ड टूट रहा है तो बाहर क्या निकल रहा है? एसिडिक। एमओ बॉन्ड टूट रहा है तो क्या बाहर निकल रहा है? एमओ बॉन्ड टूट रहा है तो क्या बाहर निकल के आ रहा है? OH। अगर एमओ बॉन्ड टूटा तो OH बाहर निकला, बेसिक। अब निकाल नहीं सकते आंसर, निकालो बच्चों। गाइस आर यू श्योर तुम शीट करके आए थे? करो। हाँ बच्चों, गाइस हमें वेल, हाँ बेटा करो sir, very nice, it's a difference देखना है गाइस, डिफरेंस देखना है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का, ठीक है, निकल आएगा आंसर। एक काम करो, एम वन ओ के बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस क्या है? 0.1। OH के बीच का कितना है? 1.4। तो कौन सा टूटेगा बेटा? OH टूटेगा नहीं टूटेगा? OH टूटेगा तो तुम्हारा H बाहर निकलेगा, you will have acidic solution. अब दूसरे के लिए करके देख लेना, एम टू ओ एच के लिए करके देख लेना, निकल आएगा आंसर। 123 करो गाइस, बड़ा ही प्यारा सा सिंपल सा क्वेश्चन है, फटाफट बताओ, हो भी जाना चाहिए था।
भाई इतना समझ आ रहा है नहीं आ रहा है? पहली रिएक्शन कौन सी है? फर्स्ट आयोनाइजेशन की, and second reaction is first ionization plus second ionization. ये चीज समझ आई नहीं आई? उसका तो क्वेश्चन हो जाना चाहिए।
Sir D.
And
Sorry A B D.
Very nice. B समझ आया नहीं आया बच्चों? कुछ नहीं गाइस, डी को लिखने का खराब तरीका है और तुम ध्यान से देखो। वन ट्वेंटी फोर करो बच्चों, इसमें वैसे कोई खास दिक्कत आनी नहीं चाहिए, छोड़ दो इसे। वन ट्वेंटी फाइव पे आओ गाइस। सही पूछा जाए ना तो ये क्वेश्चन में बहुत हाई प्रायोरिटी है कि बच्चे अगर एलिमिनेशन के हिसाब से सोचेंगे ना तो नहीं हो पाएगा। ए क्यों भाई? आयोनाइजेशन तुम्हारी गलत है तो ए कैसे हो जाएगा भाई? तुम्हारे पास सी ए टू प्लस की आयोनाइजेशन सबसे ज्यादा होगी नहीं होगी? सी ए टू प्लस की तुम्हारा सी ए टू प्लस दे रखा, के प्लस दे रखा, सी एल माइनस दे रखा, एस टू माइनस दे रखा। सी ए टू प्लस की ionization is going to be maximum. हाँ, आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीशीज पकड़ा रखे। सेकेंड आयोनाइजेशन की बात करिएगा, शांति से करना उसे। हाँ बेटा, डी तो तुम्हें दिख गया होगा। डी में भी नहीं, वन सेकंड, तुम्हें क्या कह रहे हो, कौन सा आंसर करेक्ट होना चाहिए
नहीं सर।
बेटा? यहाँ पे तुम एलिमिनेशन के तरीके से, मतलब तुम ये मान के लो सी और डी तो तुम्हें पता ही नहीं, मैं बता देता हूँ उसका रीजन क्यों। तुम्हें इसलिए नहीं पता क्योंकि C and D are kind of specific, मतलब तुम ये मान के लो ये पी ब्लॉक में जब तक तुम नहीं पढ़ोगे तब तक तुम्हें इसका आंसर अटेम्प्ट नहीं कर सकते। एक्सेप्शन आ रही होती है इनमें, ठीक है ना गाइस? बेटा उसे बंद करो भाई।
सर
बच्चों ऐसे समझो, ध्यान से समझो, जो तुम्हारा सी और डी है, अरे यार मैंने अभी तो कहा था म्यूट करो, बंद कर दो, ठीक है। अब मैं क्या कह रहा था, ध्यान से देखो बच्चों, शांति। सी और D are very specific cases guys, ठीक है ना। सी को तुम जब तक तुम्हें ऑर्डर नहीं पता यू कैन नॉट कंक्लूड, ठीक है ना, क्योंकि तुम्हें ये पता है पुअर शील्डिंग के कारण कुछ गड़बड़ हो सकती है, राइट, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में। डी के बारे में मैं तुम्हें बता दूँ, डी में भी दिक्कत है गाइस, ऑर्डर लग रहा होता है सही है, ये एक्चुअली सही नहीं है, क्योंकि तुम्हारा देखो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में aluminium is going to be least, aluminium तुम्हारा मेटालिक में आ रहा है, आ रहा होता है, नहीं आ रहा होता है गाइस, एल्यूमिनियम इज मेटालिक, तो उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इज लीस्ट बच्चों। एग्जैक्ट ऑर्डर ये नहीं है, समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों, क्लियर है गाइस? नहीं, मतलब ऐसे कुछ ऑर्डर आ रहा होता है, मेरे ख्याल से aluminium is least, exact order मेरे को भी नहीं याद, सही बताऊँ, लेकिन ऑप्शंस के हिसाब से रुको, ऑप्शंस के हिसाब से अगर तुम देखो तो तुम बी को कंक्लूड कर सकते हो। ध्यान से देखो, हमें दे रखा है O F N N C, right. हम कहेंगे भाई ओ एफ एन सी का हमें सेकंड आयोनाइजेशन की बात करिए, तो हम कहेंगे फर्स्ट आयोनाइजेशन में अगर देखा जाए तो तुम्हारा ये चार हो जाएँगे, मतलब ओ एफ एन सी का सेकंड आयोनाइजेशन देख रहे हो तो you are basically talking about instead of F O N C you are talking about O N C N B. इसमें आयोनाइजेशन किसका ज्यादा होता है बताओ? एन का होगा, फिर ओ का होगा, फिर सी का होगा, फिर बी का होगा। वही ऑर्डर आ रहा है नहीं आ रहा है ये बताओ मुझे, वही आ रहा है ना बच्चों, क्लियर है गाइस? एन का मतलब एक तरीके से जब हम एन कह रहे हैं we are talking about O, then F, then N, then C, हाँ है ना गाइस? देखो हर एक टाइम पे you might not be able to relate all the options, but there is a very high priority you will be able to attempt the question, ठीक है गाइस? मतलब रटने की एक कैपेसिटी आ जाती है। अभी तो तुमने ये रटा ही नहीं है ये वाला पार्ट जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, सी और डी ऑप्शन का, but still what I am trying to tell you over here is कि तुम्हारा ये आ जाता है। ध्यान से देखो बच्चों, यहाँ पे एक और काम की चीज है, डी ऑप्शन को देखो। डी में what you have to understand is M G two plus का size is smaller than L I plus. M G, M G two plus, M G two plus का मतलब ये वाली कॉन्फ़िगरेशन का साइज एल आई प्लस, ये कॉन्फ़िगरेशन की टर्म्स में बात कर रहा हूँ, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की टर्म्स में, you will realise L I plus का size is greater than M G two plus. This is a fact guys, a fact hard to absorb कि ऐसा कैसे हो गया, समझ आ रहा है नहीं आ रहा है? एल आई प्लस का size is greater than M G two plus.
और बी टू प्लस और ए एल थ्री प्लस में साइज किसका बड़ा होता है? ए एल थ्री प्लस का। इसलिए मैं कह रहा हूं कि ये ऐसी चीजें हैं जो कि याद करने में दिक्कत आएगी, डेफिनेटली आएगी, लेकिन there is a very high priority. अगर तुम्हें क्वेश्चन दे रखा है जेईई मेन में तो they are expecting you to get the answer जो कि तुम निकाल पाओगे, और जो चीज तुम्हें नहीं पता there is a high priority या तो एलिमिनेशन से या by looking at the individual option you will be able to get the answer. समझ गए? इन एनी केस मैंने एक और चीज भी तुम्हें बता दी कि एल आई प्लस का size is greater than M G two plus और ए एल थ्री प्लस का size is greater than B two plus, जिसकी वजह से तुम्हारा डी ऑप्शन इनकरेक्ट है। सी के अंदर एग्जैक्ट ऑर्डर क्या है, you and I will have to see कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का क्या है बच्चों। वो जब तुम पी ब्लॉक खोलोगे तो you will realise what is the correct answer. 126 में तो कोई डाउट नहीं आना चाहिए, निकाल लेना चाहिए तुम्हें। गाइस निकलाएगा नहीं निकलाएगा? Okay just a sec, hold on. बच्चों देखो 126 कर सकते हो आसानी से, 127 कर सकते हो, 128 भी किया जा सकता है, 129 का आंसर गलत है, 130 पे आ जाते हैं, उसको भी मेरे ख्याल से कर सकते हो। देखो गाइस पीरियोडिक टेबल में तुम्हें ये याद होना चाहिए, मैंने तुम्हें कई बार बता रखा है, तुम्हें ये कॉन्फ़िगरेशन याद होनी चाहिए, ये भी याद कर लो बेटर है, ये भी याद कर लो बेटर है, और ये, ये याद कर लोगे you can easily solve the question कि तुम्हारा कहाँ से कहाँ पे ये शुरू हो रहा है, कहाँ पे खत्म हो रहा है। इनकी वैल्यूज एटॉमिक नंबर याद कर लो, you will be able to do lots of questions बच्चों। ओके, तो वन, वन थर्टी टू पे आओ। हाँ बेटा क्या कह रहे हो? जैसे निकाल लोगे। और कौन से क्वेश्चन की बात कर रहे हो? वन थर्टी, वन जीरो एट का बताओ ना बेटा क्या होगा। 108 का तुम यहीं से देख के बता सकते हो। मतलब अगर तुम्हें ये बताए कि तुम्हारा ये है 103 पे खत्म हो रहा है, तो उसके बाद तुम्हें पता है कि 9 और भर सकते हैं, राइट? तो वो 108 तुम्हारा किसको बिलोंग कर रहा है, कौन से ब्लॉक को बिलोंग कर रहा है? या 108 का पूछा क्या था वैसे? ग्रुप नंबर पूछा है, तो निकालोगे नहीं निकालोगे बच्चों? In any case you can calculate it guys. 131 नहीं, 132 पे आओ। क्या करोगे तुम? पूछा गया है azimuthal quantum number is equal to 0, मुझे बताओ क्या वैल्यू लेके चलोगे, मतलब क्या, क्या चीज को ऑब्जर्व करोगे जब अजीमुथल क्वांटम नंबर 0 दे रखा है। एल इक्वल टू 0 का मतलब क्या होता है? हाँ, एस सबशेल। एस सबशेल के इलेक्ट्रॉन्स काउंट करने के लिए कह रहा है वो जेड एन टू प्लस के लिए, जेड एन टू प्लस के लिए वो एस सबशेल के इलेक्ट्रॉन्स काउंट करने के लिए कह रहा है। जेड एन टू प्लस में याद रखो four S two three D ten होता है, तो जब दो इलेक्ट्रॉन निकालोगे क्या कॉन्फ़िगरेशन आएगी? Three D ten, very important.
और ये 131 था, 132 था, 132 था। उसके बाद नेक्स्ट पे चलते हैं बच्चों। 133 फैक्ट टू लर्न है। 134 में बहुत ज्यादा हालत खराब होने वाली तुम लोगों की। 134 में बताओ बच्चों क्या होगा आंसर। इसमें दिक्कत आनी है वैसे, क्योंकि मैंने तुम्हें फर्स्ट नहीं बता रखा। कुछ के बारे में मैं तुम्हें इंफॉर्मेशन दे देता हूँ गाइस, सुनते आओ। 134 का first is wrong. Why it is wrong, try to understand. Acidic strength guys देखो, अरे एक मिनट रुक जाओ। एसिडिक स्ट्रेंथ में देखो गाइस हम क्या बात कर रहे हैं, एच बाहर निकलना। अब गाइस एच बाहर निकलने के लिए we look at a normal thing जिसमें बॉन्ड लेंथ ज्यादा एच और यू नो हेलोजन के बीच में बॉन्ड लेंथ बड़ी होगी तो बॉन्ड वीक होगा, जल्दी एच बाहर निकलेगा। अब बॉन्ड लेंथ सबसे ज्यादा किसमें है, एच एफ में, एच सी एल में, एच बी आर में या एच आई में? एच एच आई में बेटा आई आयोडीन, देखो हाइड्रोजन तो सब में कॉमन रहा, आयोडीन का साइज सबसे बड़ा रहा, तो एच आई की बॉन्ड लेंथ सबसे बड़ी होगी नहीं होगी? एच एफ की bond length is going to be smallest, तो सबसे जल्दी एच किसमें से बाहर निकलेगा? H I, then H B R, then H C L, then H F. H I is most acidic, हाँ या ना? सेकंड को छोड़ दो, थर्ड पे आओ, कोई बात नहीं, थर्ड कर लोगे। फोर्थ में बच्चों गाइस ये है, इसमें तुम रियलाइज करोगे तुम्हारा एक्सेप्शन आ रहा था नहीं आ रहा था बच्चों? गुड, राइट, पीडी ज्यादा होती है पीडी से, राइट। एनीवे 5 के बारे में तुम लोगों का क्या कहना है बच्चों? ये किसके ऊपर बेस है ये बता दो। प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट की बात करना चाह रहा है वो down the group, inert pair effect. यहाँ पे plus three will become more stable down the group, हाँ है ना? Plus three is going to become more stable, मतलब down the group plus five decrease हो रहा है, गुड, करेक्ट है। 6 पे आ जाओ बच्चों। Hydration energy depends on two things, शायद मैंने बताया भी था, साइज एंड चार्ज। चार्ज बढ़ रहा है तो हाइड्रेशन बढ़ेगा, तो करेक्ट ऑर्डर है। मेरे ख्याल से ये जो तुम्हारा नेक्स्ट है गलत है, क्योंकि क्लोरीन के बाद तुम्हारा फ्लोरीन आता है, then bromine, then iodine. Okay, in any case that's it. अब, uh, 135 कर सकते हो। 136 पे आओ बच्चों, वन थर्टी, 136 पे आओ गाइस। उसने कह रखा है कि के शेल की कॉन्फ़िगरेशन है n minus five S two, के शेल की कॉन्फ़िगरेशन है एन माइनस फाइव। अब यहाँ पे देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर 135।
के शेल। के शेल का मतलब क्या है बच्चों? एन की वैल्यू क्या है गाइस? मतलब which is the shell, first shell K L M N होता है, K is your N equal to one. तो वो कह रहा है N minus five S two, ये हमें दे रखा है। N minus five is your K H shell, हाँ है ना? तो एन की वैल्यू क्या आ रही होगी बच्चों? हाँ है ना? N minus fifth shell is your K H shell. समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? क्लियर और नॉट? तो हमारा एन की वैल्यू क्या है बच्चों? सिक्स। अब हमें पता चल गया कि तुम्हारा, अब उसने देखा है आउटर मोस्ट में दो है, हमें पता है आउटर मोस्ट में दो, उससे इनर में आठ, उससे इनर में पच्चीस। हम कहेंगे इसका मतलब ये हमारा सिक्स की बात कर रहा है, ये वो फिफ्थ की बात कर रहा है, ये फोर्थ शेल की बात कर रहा है। शेल के बारे में बता रखा है, सब शेल के बारे में कुछ नहीं बता रखा। अब एक काम करो, भरना शुरू करो। हमें बताया सिक्स में एस भी होता, पी भी होता, डी भी होता, एफ भी होता, लेकिन दो भरे हैं तो सिक्स एस में दो भरे होंगे, पहले तो एस भरेगा, राइट। अब नेक्स्ट में कितने भरे हुए हैं? आठ। हम कहेंगे इसका मतलब इसका एस भरा हुआ है, पी भरा हुआ है, आठ भर जाते हैं उसमें, डी और एफ खाली है, मतलब तुम्हारा फाइव एस में दो है, फाइव पी में छह है। अब यहाँ पे कितने भरे हुए हैं गाइस? ट्वेंटी फाइव। तो भरना शुरू करो, फोर एस में दो, फोर पी में छह, फोर डी में टेन और फोर एफ में सेवन आएँगे बच्चों मेरे ख्याल से, काउंट करके देख लो, हाँ है ना? क्लियर और नॉट गाइस? Q eighteen plus seven twenty five. तो ये हमारी कॉन्फ़िगरेशन है। अब उसने पूछा है, पूछा क्या है? Total number of unpaired electron. हम कहेंगे यार ये तो सारे भरे हुए हैं, इससे पहले वाले भी पूरे भरे हुए होंगे, राइट। इसका मतलब है अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं बताओ? एफ में टोटल चौदह भर सकते हैं, सात है तो सात ही अनपेयर्ड होंगे। That's your answer. समझ में आया नहीं आया बच्चों? गुड। वन थर्टी सेवन हो जाना चाहिए, करके देखो गाइस। अगर स्पिन की तीन वैल्यूज हो सकती है, इसका मतलब क्या है बच्चों? स्पिन की तीन वैल्यूज का मतलब है, हम कहते हैं ऑर्बिटल में कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं? एक ऑर्बिटल में तीन आ सकते हैं भाई। हम क्या कहते हैं फॉर हम, हमारा जो पॉली था वो क्या कहता था कि in a particular orbital you can have, चारों स्टेट सेम नहीं हो सकती, तीन स्टेट सेम कर दो, चौथी has got to be different. अब हम ये कहना चाह रहे हैं एक ऑर्बिटल के अंदर तीन तुम्हारे पास इलेक्ट्रॉन्स हो सकते हैं, एक की एम वैल्यू माइनस हाफ, एक की एम वैल्यू जीरो, एक की M value half. So what you are trying to say is एक तुम्हारा ऑर्बिटल के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं? तीन इंस्टेड ऑफ दो। अब वो कह रहे हैं इस हिसाब से फर्स्ट पीरियड में कितने कितने एलिमेंट्स आ सकते हैं?
क्या नहीं हो सकती ना? हाइपोथेटिकल क्वेश्चन है कि if that was true then find out the number of elements in the first period. पहले मुझे ये बताओ, ये चीज समझ आई नहीं आई कि हमारा जो पॉली कहता था वो कहता था एस की वैल्यू जितनी होंगी उतने तुम्हारे पास नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हो सकते हैं in a particular orbital, right? S की वैल्यू पहले माइनस हाफ हाफ होती थी, अब तीन हो सकती है, तो there are three orbital, three electrons that can be possible in a particular orbital. अब हम कह रहे हैं फर्स्ट पीरियड के अंदर कितने एलिमेंट्स हो सकते हैं, हम कहेंगे तीन ही हो सकते हैं क्योंकि वन में सिर्फ वन एस होता है, एक ऑर्बिटल होता है, तो उसके अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं, एक ऑर्बिटल के अंदर तीन आ सकते हैं। बाई चांस हम सेकंड पीरियड की बात कर रहे होते तो हम कहते हैं उसमें टू एस भी है, टू पी भी है, टोटल कितने हो गए बच्चों, चार ऑर्बिटल, एस के एक, पी के तीन, और फोर इंटू थ्री ट्वेल्व। इस तरीके से तुम कैलकुलेट करते हैं। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? क्वेश्चन नंबर लास्ट पे आ जाओ। वैसे मेरे ख्याल से तुम इसे कर लोगे, हो जाएगा बच्चों। Try this on your own, you will be able to do it. तो shall I leave it, shall I stop the sheet guys, बताओ। ओके।